दोस्तों, आज हम बात करेंगे Pakistan के बारे में, लेकिन एक इंटरेस्टिंग एंगल से। हम ये भी बात करेंगे कि क्या आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जानबूझकर Pakistan को बर्बाद कर रहा है। Pakistan के करंट इकोनॉमिक क्राइसिस के कंपैरिजन में बाकी देशों का क्या हाल है? तो चलिए शुरू करते हैं। Pakistan आईएमएफ के लोन्स पे पूरा डिपेंडेंट है। पूरा मुल्क बस लोन से चल रहा है। जैसे आपने सुना होगा, कराची में एक मॉल खुला था और लोगों ने उसे लूट लिया। हालात बहुत ख़राब हैं। गरीबी और बेरोजगारी ने मुल्क को लपेट लिया है। पिछले कुछ दिनों में हमने देखा कि खुद पुलिस वहाँ प्रोटेस्ट कर रही है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में लगातार हमले हो रहे हैं और इन सब के बीच Pakistan के पास पैसे नहीं बचे हैं। आईएमएफ ने 7.5 बिलियन डॉलर का लोन पैकेज अप्रूव किया था Pakistan के लिए, लेकिन अब तक वो पैसा नहीं दिया गया है। ये पैसा उनके लिए एक लाइफलाइन होती, लेकिन अब लगता है कि आईएमएफ का पेशेंस ख़त्म हो गया है। अब हम देखते हैं कि आईएमएफ की कंडीशन क्या है और Pakistan का स्ट्रगल जो है वो कैसे बरकरार है। आईएमएफ का कहना है कि Pakistan उनकी कंडीशन को मान ही नहीं रहा है। Pakistan को समझना होगा कि आईएमएफ जो कंडीशन रख रहा है वो डेवलप्ड नेशन जैसे अमेरिका और यूरोप के हिसाब से है और Pakistan में कंडीशन बिल्कुल अलग है। आईएमएफ बोलता है टैक्सेस बढ़ाओ, पेट्रोल के दाम बढ़ाओ, पर Pakistan के लोग तो ऑलरेडी स्ट्रगल कर रहे हैं। ऐसे में आईएमएफ की हर एक शर्त को मानना मुश्किल है। ये 25वीं बार है जब Pakistan आईएमएफ से लोन लेने की कोशिश कर रहा है और आज भी कोई श्योरिटी नहीं है कि ये लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा। बात सिर्फ आईएमएफ आईएमएफ तक सीमित नहीं है। चाइना भी अब Pakistan को पैसे देने में हिचकिचा रहा है। दोनों मुल्क के बीच दोस्ती तो है, लेकिन चाइना हर बार पैसे देने के बाद अपने फ़ायदे के लिए कंडीशन रखता है। बड़ा छुपा रुस्तम है यार चाइना। पैसा तो देगा, लेकिन उस पैसे का इंतज़ाम आने वाली पुश्तों तक करना पड़ेगा। साथ ही Pakistan का मिलिट्री सिस्टम भी करप्ट है। वहाँ के ऑफिसर्स बेच दिए जाते हैं और उनका काम है पावर और पैसे का मिसयूज़ करना। अब तक यूएसए और सऊदी अरेबिया ने भी मदद की है, लेकिन उनका भी पेशेंस अब ख़त्म होते जा रहा है। Pakistan में इकोनॉमिक मेल्टडाउन जो है वो चल रहा है। जैसे कि Pakistan की इकोनॉमी जो है वो बर्बाद होती जा रही है। आईएमएफ से मिलने वाला पैसा डिलेड है, इन्फ्लेशन अपनी जगह पर है। आज की तारीख में वन यूएसडी Pakistan के 278 रुपीस के बराबर है। 2022 में ये जो फिगर था ये 185 था।
आईएमएफ के रिकॉर्ड के हिसाब से Pakistan का लोन इस वक्त 65 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का है और अगर 7 बिलियन डॉलर का नया लोन मिलता है तो Pakistan के एक्सटर्नल डेब्ट 130 बिलियन डॉलर्स को क्रॉस कर जाएगा। आप सोचिए अमाउंट कितना ज़्यादा बड़ा है। अब हम कंक्लूजन पर आते हैं। दोस्तों, हालात Pakistan के हाथ से निकलते जा रहे हैं। आईएमएफ की कंडीशन स्ट्रिक्ट है। चाइना अपने फ़ायदे के लिए लोन्स देता है और वहाँ के पॉलिटिकल और मिलिट्री सिस्टम करप्ट है। Pakistan को अब जल्दी से कुछ सॉलिड स्टेप लेने पड़ेंगे, वरना मुल्क डिफ़ॉल्ट के करीब आ चुका है। अगर आपको ये डिस्कशन पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.